चाचा भतीजे को साथ रखने में छूट रहे हैं बीजेपी के पसीने नए फॉर्मूले पर तयार होंगे चिराग इंजिया गटबंदन के शिल्पकार माने जाने वाले नितिश कुमार के साथ आने के बाद भारती जिंता पार्टी की स्थिति बिहार में तो मस्बूत हो गई है लेकिन दूसरे सहयोगियों के साथ समन्जे से बिठाना चुनोती बन चुका है बीजेपी चिराग पासवान और उनकी लोगजन शक्ति पार्टी को खुश करने का तरीका ढूंड रही है ऐसा इसलिए है कि भगवा खेमा उनके चाचा और केंद्री मंतरी पशुपती पा तेजस्वी आदव की पार्टी आरजड़ी ने परिस्तिती को भापते हुए चिराग पासवान को आठ लोगसबा सीटों का उफर दे दिया है इनमें से 6 बिहार की सीट और 2 बिहार से बाहर की सीट शामिल है इसके लिए चिराग को महागडबंदन में शामिल होना होगा सूत्रों की माने तो बीजेपी अब इस पर विचार कर रही है कि चिराग की साथ किस तरीके से सीट शेरिंग करनी है पार्टी की कुछ नेता इसे दबाव की राजनी तीब बताते हैं आपको बता दें कि चिराग पासवान के पास कथित तौर पर 6-7% वोटों का समर्थन प करना है लालु प्रसाद और राम बिलास पासवान के बीच बहुत अच्छे राजनीतिक संबन थे महीं चिराग के अलावा भाजपा को उनके चाचा केंद्री मंत्री पशुपती कुमार पारस को भी संतुष्ट करना होगा पारस राष्ट्रे लोग जिन शक्ति पार्टी के प्रमुख हैं और NDA के सहयोगी भी हैं चिराग और पशुपती पारस दोनों ही पासवान की राजनीतिक विरासत के असली उत्राधिकारी होने का दावा करते हैं एक भाजपा नेता ने कहा कि 2019 के लोकसवा चुनावों में हमने लजेपी और जेडियू के सहयोगियों के साथ बिहार में 40 से 49 सीटे जीती ये एक अच्छी केमिस्ट्री है हम इसमें खलल डालने का जोखिम नहीं उठा सकते हैं लेकिन हमारी चुनावती ये है कि पारस को कैसे और कहां समायों जीत किया जाए चिराग हाजिपूर सीट से चुनाव लड़ने पर अड़े हैं फिलहाल पारस को समस्तिपूर से चुनाव लड़ने के लिए कहा जा सकता है वर्तमान में सीट से चिराग के चचेरे भाई प्रिंस राज सांसद हैं अगर ऐसा होता है तो चिराग एंडिये में बने रह जाएंगी और तिजस्वी आदव के खिलाफ एक युवा चेहरा एंडिये के पास होगा जो कि लोगसबद चुनाव के दौरान पलट बार करते नजर आएंगे इस विशा में आपकी क्याराय है हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं फिलहाल इस रिपोर्ट में केवल इतना ही ऐसी तमाम और खबरों के लिए देखते रहिए रिपोर्टर जी